नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज बत्तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में जॉब में है, आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं और हथेली पर क्या अच्छे खराब योग मौजूद हैं, उस विषय पर इनको पूर्णतः जानकारी चाहिए। तो निश्चिंत रहें, आपके सारे ही क्वेश्चंस को कवर किया जाएगा वीडियो के माध्यम से। इस वीडियो को देख लीजिए, कभी कोई डाउट्स नहीं रहेगा आपको आपके जीवन को लेके। तो आइए देखते हैं इस हथेली पर और क्या अवस्था बनी हुई है और कितनी अच्छी कितनी बुरी। और एक महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दूंगा। अगर आप आज भी असमंजस में हैं आपकी हथेली पर बनने वाली simian लाइंस को लेके, इसका मैं एक और मतलब आपको समझाऊं, जब आपकी हार्ट लाइन और माइंड रेखा मर्ज करके एक सीधी लाइन का निर्माण करती है उसको simian लाइन कहते हैं। तो अगर आप आज भी असमंजस में हैं, आपके आज भी कंफ्यूजन्स दूर नहीं हुए हैं और लगातार वीडियोस देखने के बाद अभी भी कंफ्यूजन में हो, क्योंकि 10 से 15 परसेंट के आवाम के ये लाइंस, आवाम की हथेली पर ये लाइंस ज़रूर से देखने को मिलती है। तो उन लोगों की मैं बात कर रहा हूं और जो भी palmistry से इंटरेस्ट रखते हैं उन सभी की मैं बात कर रहा हूं। अगर वो आज के समय में भी कंफ्यूज है तो एकदम कंफ्यूजन को छोड़ दीजिए, आ जाइए इस वीडियो के माध्यम से आपको ऐसी जानकारी मिलेगी जिसके बाद आपके सारे कंफ्यूजन छू मंतर हो जाएंगे, गारंटी हमारी है। तो simian लाइंस को लेके कुछ कंफ्यूजन को दूर करूंगा। पहले तो इस चीज़ को आप समझिए कि simian लाइंस होता क्या है, इसके प्रभाव कैसे देखे जाते हैं। हर एक के हथेली पर हर एक तरह के प्रभाव होते हैं, लेकिन इसका एक जो कॉमन प्रभाव आता है उसका भी मैं चर्चा करने वाला हूं। तो जब आपकी हार्ट लाइन और माइंड रेखा मर्ज करके ये सीधी लाइन का निर्माण करती है तो इसको एक वर्ड में कहते हैं simian लाइंस। और इसके फल को अगर एक वर्ड में मैं डिस्क्राइब करूं, ऐसे कहने के लिए तो बहुत सी मतलब है, बहुत सी चीज़ों को लेके है, लेकिन अगर इसके फल का मैं बस एक वर्ड में डिस्क्राइब करूं तो इमोशनल नेचर। ऐसे व्यक्तियों को अपने इमोशनल नेचर पर ध्यान देना चाहिए, चीज़ों को सहजता के साथ सोच के करना चाहिए, नहीं तो उनके ज़िंदगी पर परेशानी आ सकती है इस इमोशनल नेचर की वजह से। अब कुछ लोग यहाँ पर कह सकते हैं कि गुरुजी मेरे हथेली पर भी simian लाइंस मौजूद हैं, लेकिन मुझे तो कोई कंफ्यूजन नहीं आया, ऐसा क्यों, ऐसा क्या है? तो देखिए क्या होता है ना कि इसके बाद भी कुछ कंडीशंस होते हैं। एक लाइन आपकी हथेली पर बन जाए तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि आपकी ज़िंदगी उसके प्रभाव से या दुष्प्रभाव से अच्छी या ख़राब हो जाएगी।
ऐसा कभी नहीं होता। सब चीज़ को लिंक अप करके ही चीज़ों को देखना पड़ता है। तो एक नॉर्मल सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। वैसे लोग इस प्रश्न को मेरे से उठा सकते हैं या कह सकते हैं, गुरुजी मेरे हथेली पर simian लाइन्स है लेकिन मैंने बहुत तरक्की की, तो क्यों नहीं करोगे आप? क्या इमोशनल व्यक्ति तरक्की नहीं करते? आपकी बृहस्पति अच्छी होगी, आप में ज्ञान की अच्छी चमक होगी, आप में ज्ञान की अच्छी पहचान होगी। आप इस चीज़ को समझ गए होंगे कि मुझे इमोशनल रह के काम नहीं करना, मुझे स्ट्रिक्ट बन के काम करना चाहिए अपने लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए। सेकेंड लोग जो मुझे बोल सकते हैं, नहीं गुरुजी आप सही कह रहे हैं, मैं तो काफ़ी इमोशनल नेचर में, मैंने बहुत सा घटा सा अपने लाइफ पर, तो वो ये बात क्यों कहेंगे, उसकी एक सत्यता मैं आपको बताता हूँ। उनके बृहस्पति में थोड़ी दिक्कत होगी, फेट लाइन डिस्टर्ब होगी, राहु लाइन होगी, तो एक जरिया मिल गया ये बात कहने का कि मेरी ये नेगेटिविटी है, इसके आधार पर मुझे बहुत नुकसान हुआ है। अब कुछ लोग कह सकते हैं कि मुझे मिला जुला हुआ फल मिला इसका, ना तो बहुत इमोशनल ना तो बहुत रूड, तो आपकी राहु लाइन नहीं होगी आपके हथेली पर। सेकेंड वन आपकी फेट लाइन अच्छी होगी, कहीं कहीं पर डिस्टर्बेंस होगा। तो ये आपके स्टेट ऑफ माइंड को डिपेंड कराता है या उसका परिचय कराता है हमसे। इसमें होता कुछ भी नहीं है, इमोशनल लोग खराब होते हैं ये कोई ज़रूरी नहीं है। इमोशनल इमोशनल होते हैं, स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट होते हैं, इसमें खराब अच्छी की क्या बात है। इसके बाद भी कुछ और कंडीशंस बनते हैं। तो इसको लेके कंफ्यूज होने की, पैनिक होने की, परेशान होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है आपको, क्योंकि ना तो ये लाइन आपको परेशानी देती है, ना तो ये कोई पैनिकनेस देती है, ना तो ये कोई बहुत ज़्यादा दिक्कतें देती है। लेकिन अगर आपके हथेली पर कुछ नॉर्म्स इसके अपोजिट में भी जाएं, जैसे आप इमोशनल हो और आप अज्ञानी भी हो, तो आप अपने सारे संपत्ति को डिस्ट्रॉय कर सकते हो। वो करना तो आपको हर एक केस में है, लेकिन इस केस में थोड़ा ज़्यादा करोगे, थोड़ा जल्दी करोगे। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को समझने की आवश्यकता है कि आपकी हथेली क्या बता रही है और आपको किस आधार पे कार्य करना है। तो I hope मैंने आपके कन्फ्यूज़न को ज़रूर से दूर किया हो। अगर मैंने आपके कन्फ्यूज़न को दूर किया हो तो कृपया करके लाइक कर दे, कमेंट कर दे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि देखिए ये मैं एक्स्ट्रा एफर्ट आपके लिए करता हूँ आपको समझाने के लिए। जो मेरे से हाथ दिखाते हैं और जो नहीं भी दिखाते हैं वो भी इस वीडियो को देख के बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो थोड़ा हमें भी अप्रिसिएट करिए, थोड़ा हमें भी आप आगे बढ़ाइए, थोड़ा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, थोड़ा शेयर कर दीजिए, ताकि जो ज़रूरतमंद पर्सन हो उनके पास हमारी ये वीडियो पहुंच पाए और वो आपका नाम तो ले ही, साथ साथ मेरा भी नाम ले। तो प्लीज़ ये आपसे एक रिक्वेस्ट है, तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं, अभी इनके प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो इनका प्रश्न था आगे की ज़िंदगी। देखिए इनका कोई मूल प्रश्न बहुत ज़्यादा नहीं है और इनके हथेली पर कोई बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछने के लायक अवस्था भी नहीं है। अब ये मैंने क्यों बोला वो भी दिखा दूं, क्योंकि देखिए जैसी इनकी जीवन रेखा, ये बहुत स्पष्ट पतली सी जीवन रेखा है, ज़िंदगी पे स्मूथनेस को दर्शाती है। इनकी ज़िंदगी स्मूथली कट जाती है और बिना किसी राहु लाइन के साथ है। कुछ स्ट्रगल आपने अपनी इक्कीसवें वर्ष के आयु में देखा है, फिर तेईसवें वर्ष से आपकी नौकरी के योग थे, हल्की हल्की सी तरक्की के योग बने हुए थे। कुछ एक नॉमिनल सा राहु लाइन है जो कि आपके अड़तीसवें वर्ष में है और ये एक प्रगति के योग बयालीसवें वर्ष में साथ है। तो इस राहु लाइन के लिए मैं आपको उपाय दे दूंगा, उसके बाद ज़िंदगी मस्त स्मूथ है।
ये बात मैंने आपको फ़ोन पे भी कहा था, अभी भी कह रहा हूँ कि आपकी फेट लाइन आपके हथेली पर नहीं है। तो बहुत ज़्यादा उच्च स्तरीय कामयाबी तो आप लोगों को नहीं मिलती, आपकी ज़िंदगी मेहनत वाली होती है, लेकिन फिर वही बात है कि कुछ ऐसे मेहनत करने वाले पर्सन्स को कंफर्ट मिल जाता है। क्या कंफर्ट मिलेगा? मान लो आप किसी दुकान में काम कर रहे हो, मान लो किसी जगह आप काम कर रहे हो, चाहे वो क्लर्क का ही काम हो, लेकिन आप एसी रूम में बैठोगे, मस्त ज़िंदगी बीत जाएगी आपकी वहीं पर। तो उस चीज़ का परिचय आपके शुक्र और आपके हथेली पर बनने वाली गद्देदार अवस्था कराती है। तो इस केस में आपकी ज़िंदगी बहुत ही आराम से निकल जानी है, कंफर्ट में निकलनी है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। एक क्वेश्चन था सरकारी नौकरी को लेके कि सरकारी नौकरी की प्राप्ति आपको दिख रही है गुरुजी, क्या मुझे सरकारी नौकरी की प्राप्ति मिलेगी? तो नॉर्मल स्तरीय सरकारी जॉब की आपको प्राप्ति मिलेगी, ये आपकी हथेली मुझे बता रही है। तीस वर्षों से आपकी भाग्य रेखा सक्रिय है। इस केस में अगर आप प्रयास करेंगे तो बहुत ही अच्छे चांसेस हैं कि आपको गवर्नमेंट जॉब मिले, लेकिन बहुत हाई लेवल का नहीं मिलेगा, नॉर्मल स्तर का मिलेगा। जो भी जॉब मिलेगा आपको शारीरिक श्रम करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। शुक्र बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ बीतेगी आपकी, कंफर्टेबल ज़िंदगी रहेगी, लेकिन आपका एक आधार बिंदु है कि आपको प्रयास करना है, मेहनत करना है, वो चीज़ें आपको करनी ही पड़ेगी। फेट लाइन जब नहीं रहते हैं तो एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं डाल पाते खुद भी इंसान, और भाग्य का भी बहुत बड़ा उछाल ज़िंदगी पर देखने को नहीं मिलता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपकी ज़िंदगी ख़राब है, इसका मतलब ये है कि आपकी ज़िंदगी कैसी है वो जानना ज़रूरी है। आपकी ज़िंदगी मस्त स्मूथ है। अब बताओ एक चीज़, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, सुना है आपने, बहुत ही चर्चित कहावत है और इस चीज़ को मुझे नहीं लगता ऐसा कोई व्यक्ति जिसने ना सुना होगा। अगर आपने नहीं सुना है तो सुन लीजिए, मैं तो सुना ही रहा हूँ। तो जिस समय आपका बूंद बूंद से घड़ा भरने की बात है तो कहने का मतलब है कि थोड़े थोड़े ही करके बहुत ऊपर चले जाओगे आप। तो ये चीज़ हो गई पहली। अब इसका एक और मैं आपको लॉजिकल तर्क देता हूँ कि कुछ लोग की ना घड़े भरने की जो फ्लो होती है ना पानी की, वो बहुत तेज होती है। तो वो फ्लो आप में नहीं है, बूंद बूंद की ही बात है, धीरे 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 मुकाम पे पहुंच जाओगे। अब आप बोलोगे गुरुजी आप तो गलत बोल रहे हैं, मेरे हाथ पे भी भाग्य रेखा नहीं है, लेकिन मैंने मेरी तो बूंद बूंद से घड़ा नहीं भरी, मैंने तो घड़ा से पानी भरा ही नहीं कभी। तो देखिए आपके घड़ा में छेद होगा, पहला चीज़, और नल कभी कभार बंद हो जाता होगा, वो बूंद बूंद भी नहीं निकलता होगा। थोड़ा हंसी आ रहा होगा ये बात सुनकर, क्या अटपटा सा बात आप कर रहे हैं, लेकिन जब आप इसको समझिएगा ना तो मज़ा नहीं आया तो बेकार है मेरे चैनल को समझना, मेरे चैनल को देखना छोड़ देना आप। मैंने क्या कहा कि आपके बूंद में छेद होगा, आपका नल कभी कभार बंद हो जाता होगा। अरे भैया आपकी राहु लाइन होगी जो आपको परेशान कर रही होगी, नेगेटिव एक्सपेंस को दर्शा रही होगी, तो छेद निकल गया ना, भाग्य रेखा नहीं है, कभी चला कभी बंद हो गया, ये वाली प्रॉब्लम होगी। तो अब की बात आपको मैं समझाऊं कि आपकी हथेली पर एक अड़तीसवें वर्ष में एक दिक्कत है, उसके बाद ज़िंदगी मस्त स्मूथ है, प्रोग्रेस लाइन है, कभी कभार वो एक बूंद दो बूंद में भी कन्वर्ट हो जाएगा और आपकी ज़िंदगी पर इंस्टेंट तरक्की आपको मिल जाएगी आपके लेवल पर। आप अंबानी के लेवल पर मत समझ लेना, ये आपके लेवल की बात कर रहा हूं मैं। और आपकी लेवल है मेहनत कश वाली, अभी दस कमा रहे हो, कल बीस कमाओगे, परसों तीस कमाओगे, आगे चल के ऐसे ऐसे आपकी सैलरी इंक्रीमेंट होगी।
तो बस इस बात को आपको ध्यान रखना है। एक आपको जो मैंने ताला का चाबी दे दिया, हर्ज मर्ज की दवा मैंने आपको दे दी कि आपको मेहनत करना है और ये सोचना है कि भगवान मेरे साथ है, भगवान मेरे साथ हमेशा है, भगवान हमको अच्छा फल दे रहा है, अच्छा देगा, अच्छा देते ही आया है, बस। तो ये आपके एक इनर थिंकिंग होने चाहिए। बाकी तो आपके हथेली का भी मैं और चीज़ दिखा दूंगा। तो एक बहुत ही अच्छे चांसेस हैं कि नॉर्मल गवर्नमेंट जॉब की आपको प्राप्ति हो और आपकी ज़िंदगी अच्छी बीते इस आधार पर। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे इनके जिसका मैंने उत्तर किया आपको। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों का स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण, देखे, सीखे, समझे। सबसे बड़ी बात है, जब तक आप मेरी वीडियोस को पूरा नहीं देखेंगे आपको इसके रिगार्डिंग बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो वीडियो को पूरा देखने की आवश्यकता है ताकि आप इसके रिगार्डिंग जो भी मेरे द्वारा चीज़ें बताई जाती हैं, हमारे एक्सपीरियंस के आधार पर बताई जाती हैं, उसका आप बखूबी लाभ ले पाओ और हमें भी कमेंट्स करके बताओ कि आपको हमारे वीडियोस देखने के बाद लाभ हुआ कि नहीं, ताकि मुझे भी तो थोड़ा मनोबल बढ़ना चाहिए ना, मेरा भी तो थोड़ा मनोबल बढ़ना चाहिए। जो लोग इस स्टेज तक पहुंच गए हैं, जो ये बातें मैंने अभी आपसे करी, वो लोग ज़रूर से कमेंट करें अगर आपको हमारे वीडियोस के बाद लाभ हो रहा है तो। आपको, आपके लिए एक रिक्वेस्ट है मेरा, मेरा एक रिक्वेस्ट मान लीजिए आप कि आप ये कमेंट करें ताकि मेरा मनोबल बढ़े, ताकि मैं आपके लिए और नए रोचक जानकारी लॉजिकल टर्म में ले आ पाऊँ और आपको समझाऊँ, सिखाऊँ, बताऊँ और एक अच्छे जगह आपको ले जाऊँ। चलिए जी, इनके हथेली का भी मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, बातें तो बहुत सी होती रहेंगी। तो चलिए, इनकी ये दूसरी पिक है, इसमें चीज़ें स्पष्ट है, क्लियर है। तो बाकी इनके रेक्टेंगल पाम है, जिद्दी किस्म के व्यक्ति हैं आप और जिद आपके हर एक चीज़ में दिखता है। अब ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हर एक ज़िद्दी व्यक्ति को करोड़पति बनना तय है, ये ज़रूरी नहीं है, सबका अपना अपना लेवल है। हर चमकने वाला चीज़ सोना नहीं होता, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो ज़िद्दी पर्सन है आप और आपकी सारी प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है। इस केस में व्यक्ति को राज्यों की प्राप्ति है 55%। मैंने क्या कहा, किसी भी काम में आप रहेंगे आपकी कंफर्टेबल ज़िंदगी रहेगी, आपकी कंफर्ट सी बनी रहेगी, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। स्ट्रांग आपका थंब है जो कि आपके व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। इच्छा शक्ति बहुत ज़बरदस्त, तर्क शक्ति भी अच्छी, डिज़ायर्स के बहुत ही अच्छे योग है। इस केस में व्यक्ति बहुत डिज़ायरेबल होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं, इनको बहुत कुछ करना होता है। एक खड़ी लाइन है तो व्यक्ति जो भी अपने लाइफ पर है अपने दम पर है। सेकेंड फेलेंज अच्छा है तो धीरे धीरे करके आप उस मुकाम तक ज़रूर से पहुंच पाएंगे जिसकी एक्सपेक्टेशंस आप अपने लाइफ से रख रहे हैं। तो थंब काफ़ी शानदार आपका, समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, अपने कार्य को समझदारी से करते हैं। अब इतना खुश होकर इसलिए मैं बोल रहा हूँ, फर्स्ट फ्रेंच बहुत बढ़िया है, भले ही आपके हाथ पे भाग्य रेखा नहीं है, लेकिन और जितने भी नॉर्म्स हैं ना वो बहुत अच्छे हैं। भले ही आपको तुरंत हाइट नहीं मिलेगा, लेकिन धीरे धीरे आपको बहुत ही अच्छा हाइट मिलेगा और बहुत अच्छे मुकाम पे आप जाओगे। लिख के ले लो आप।
और स्ट्रांग आपकी बृहस्पति की फिंगर सन की सन की बड़ी है तो इंसान बहुत हिम्मती, बृहस्पति की छोटी है तो सन की बड़ी इंसान को हिम्मती बनाती है। बीच में गैप है तो ये आपके खर्चीले प्रवृत्ति की तरफ़ इंडिकेशंस डाल रही हैं। तो थोड़ा खर्च आपको सोच समझ के करना, इस बात का आपको ध्यान देना है। बाकी आपकी सैटर्न सन फिंगर लंबी हिम्मती तो आप हैं ही, बुध फिंगर बड़ी है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं कम्युनिकेशन स्किल वाइज, अपनी बातों को दूसरे के समक्ष रख पाते हैं, समझा पाते हैं बहुत ही आराम से। इनको किसी को भी अपनी बातें समझाने में ज़्यादा परेशानी सी नहीं होती है और ना ही होनी चाहिए। तो ये इनके फिंगर के विषय में कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। फिंगर लंबी है तो ऐसे व्यक्ति लॉजिकल तो होते ही होते, इसमें तो कोई डाउट वाली ही बात नहीं है। अभी चलते हैं इनके प्लैनेट्स की तरफ, जहां पर से स्थितियां ज़्यादा क्लियर हैं ये वाले पिक में। तो बृहस्पति, बृहस्पति इनके मध्यम स्तरीय प्रारंभिक समय दबाव तो था ही, वो तो मुझे दिख गया। बाकी कुछ स्क्वायर से बन रहे इस केस में आने वाले समय अथॉरिटी पोस्ट की आपको प्राप्ति होगी। और बाकी कुछ परोपकार के लाइन्स है, सेवाभावी नेचर है आपका। बृहस्पति अभी की ठीक है इनकी तकरीबन अट्ठाईस वर्ष के बाद, तो अट्ठाईस वर्ष के बाद थोड़ा स्ट्रगल आपकी ज़िंदगी पर कम रहा होगा, चीज़ें अच्छी मिली होंगी आपके लाइफ पर और आगे भी ये कंटिन्यू बेसिस पर मिलती रहेगी। तो बृहस्पति के विषय में था। एक डिस्टर्ब से शुक्र वलय थी तो हल्की मूड स्विंग की प्रॉब्लम रहती है और थोड़ा बृहस्पति का यहाँ से दबाव और विवाह रेखा में थोड़ी सी विलंब से होना, ये थोड़ा शादी विलंब से ज़रूर से कराता है। शुक्र बढ़िया है तो शादी होगा ज़रूर, आपके शादी के बाद भाग्योदय भी होगी ज़रूर। तो ये थोड़ा शादी आपका भी नहीं हुआ, आने आगे आने वाले दो चार सालों में बहुत अच्छे चांसेस हैं। फिर ये देखिए शुक्र भाई इनका डिस्टर्ब सा है, इस केस में थोड़ी प्रारंभिक समय मूड स्विंग की प्रॉब्लम रहती है इन लोगों को, तो थोड़ा अपने ऊपर कंसंट्रेट करना। हालांकि वो समय से आप अब निकल रहे हैं इसके साइड इफेक्ट वाले समय से, तो जो साइड इफेक्ट वाला समय था उस, उसको तो आपने झेल लिया। अब आगे के लिए कंसर्न है मेरा कि थोड़ा अपने ऊपर कंट्रोल रखना, हिम्मत रखना और मूड स्विंग ज़्यादा मत होने देना आप। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती और फेट लाइन इनके यहाँ से बन सी ज़रूर रही है, तो आगे चल के फेट लाइन का आपको साथ सा मिल रहा है। ये एक्टिवेट ही आपके अट्ठाईस तीस के राउंड से हुई थी, उसके पहले तो बहुत दिक्कतें थी आपकी ज़िंदगी पर, बहुत ज़्यादा मेहनत करते होंगे फल नहीं मिलता होगा, आगे बढ़ने जाते होंगे पीछे हट जाते होंगे, ये सब समस्याएं आप ज़रूर से झेल पा रहे होंगे अपनी ज़िंदगी पर। और फिर देखिए इनके तले पर स्ट्रांग सूर्य रेखा, तो एक जॉब के लिए आप पूछ रहे हैं तो नॉर्मल क्लर्क लेवल का job, group C group D, इस जॉब में आप एलिजिबल हैं, यही की जॉब आपको होगी। और आगे आपके मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग से भी बने हुए कुछ ट्रायंगल नुमा आकृति थी, ये तो कुछ डिस्टर्ब शुक्र वाला ही था। बाकी ट्रायंगल आपको प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग आगे सुख देगा। लाइन ऑफ एजुकेशन आपकी बहुत अच्छी है, इंसान में बेसिक नॉलेज की कोई कमी नहीं होती, बहुत शानदार होती है। दूसरे को समझाना या खुद में समझने की एक जो क्षमता है वो बहुत अच्छी है आपकी, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर देखिए सन और मरकरी काफ़ी अच्छी पोजीशन में है, तो आगे चल के व्यक्ति व्यापार कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए तो कोई बुद्ध रेखा नहीं है। बाकी बुद्ध फिंगर आपकी लंबी है तो व्यापारिक दृष्टिकोण से चीज़ें अच्छी समझ में आती हैं। अगर आप करने का प्रयास करें तो आपको इसके रिगार्डिंग फ़ायदा ज़रूर से मिलेगा। और बाकी कुछ एक आध लाइन से इस केस में व्यक्ति कहीं ना कहीं समझ लो कि बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, अपने काम को बड़ी ईमानदारी बड़ी सहजता के साथ करते हैं और ज़िंदगी पर तरक्की को अवश्य ही पाते हैं। और इनकी फिंगर पर ये लाइन आपको बहुत सी दिख रही होगी, थोड़ी इंट्रोवर्ट, सबसे ज़्यादा घुलना मिलना आपको पसंद नहीं है। इस केस में व्यक्ति थोड़े इंट्रोवर्ट होते हैं, अपनी बातों को दूसरे के समक्ष नहीं रख पाते या नहीं रखना चाहते।
आप रख पाएंगे, बहुत ही अच्छे से रख पाएंगे, लेकिन आप नहीं रखना चाहते, ये एक पॉइंट मैं ऐड कर रहा हूं, तो थोड़ा रखने का प्रयास करें। बाकी आपकी फिंगर तो ठीक ठाक सी अमाउंट में है। दोनों मंगल अच्छी है तो जल्दी किसी प्रकार की स्वास्थ्य की परेशानी नहीं होती, बड़ी उत्तम स्वास्थ्य रहती है आपकी, बड़ी ज़बरदस्त सी रहती है, इसमें तो कोई डाउट वाली ही बात नहीं है। बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी उत्तम से स्वास्थ्य रहती है आप लोगों की। और बाकी मंगल अच्छा है तो एनर्जी बहुत अच्छी, लॉजिकल बहुत ज़बरदस्त, और प्रॉपर्टी वगैरह अगर ट्रायंगल से बन जाए आपके तले पर तो इसका योग सा बना देता है। आप प्रॉपर्टी रिगार्डिंग सुख को ज़रूर से पा सकते हैं अपनी ज़िंदगी पर, इसमें किसी बात का संदेह नहीं है। मंगल अच्छा है तो एनर्जी भी बहुत ज़बरदस्त होती है, जल्दी किसी प्रकार के स्वास्थ्य की परेशानी सी नहीं होती है। स्ट्रांग चंद्रमा ज़िंदगी पर पैसे की फ्लो बनी रहेगी, और चंद्रमा अच्छा है तो घर से दूर का तरक्की भी, जहाँ आपका नेटिव प्लेस है वहाँ से दूर का आपका वास होगा, वहाँ से दूर की आपकी तरक्की होगी, जो कि आपके तले मुझे बता रही है। चंद्रमा अच्छा है तो फिर ज़्यादा भागदौड़ी लाइफ पे रहती है नहीं, एक जगह स्टेबल होकर काम करते हैं, एक सैलरी फिक्स ही आपको रहती है और आप ज़िंदगी पर उसी आधार पर कुछ बराबर कर पाते हैं। कुछ यात्रा के लाइन्स है जो कि आपके दूर दूर की यात्रा की तरफ आपकी ज़िंदगी के लास्ट में, और ये एस को मैं डिनोट कर दूंगा, इसमें परिचय सी करा रही है। शुक्र पर ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस नहीं है तो व्यक्ति की ज़्यादा टेंशन नहीं होती लाइफ पर। प्रारंभिक समय कुछ स्ट्रेस था, बाकी मनी के लाइन्स बहुत अच्छी थी तो पैसा तो आप कमा ही लेते हो, कि जुगाड़ू तो आप हैं। शुक्र बढ़िया है तो कपड़ों से, गारमेंट्स से, बुटीक का कार्य करोगे। इन चीज़ों में अगर आप अपने आप को इन्वेस्ट करेंगे या अपने धन को या अपने टाइम को, तो आपको इसके रिगार्डिंग बेनिफिट मिलेगा। एक ज़बरदस्ती मंगल रेखा है तो व्यक्ति की आयु दीर्घायु है, जीवन रेखा मस्त खतरनाक, तो दीर्घायु में कोई संदेह नहीं है। दो दो मंगल रेखा है, आगे स्वस्थ भी आप रहेंगे और स्वास्थ्य इतनी अच्छी कि जल्दी किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होती। अगर लापरवाही आपके द्वारा की जाती है तो उसका खामियाजा भी खुद आपको ही भुगतना है। तो मेरे समझ से लापरवाही ना करें, मेरे समझ से स्वास्थ्य का पूरा ख्याल रखें, पूरा ध्यान रखें। बाकी तो जल्दी किसी प्रकार की प्रॉब्लम आपके तली पर है नहीं। जीवन रेखा मस्त है, आयु दीर्घायु है, कुछ आपके स्क्वायर से बने हुए हैं और मंगल अच्छा ओवर पराक्रमी है तो नॉर्मल स्त्री आप प्रॉपर्टी ज़रूर से आप बना पाओगे। जीवन रेखा मस्त स्मूथ अच्छी चल रही है, 75 ईयर प्लस, और फिर कंटिन्यू बेसिस पर 23 वर्ष से प्रगति थी। एक आपकी 42वें वर्ष में बड़ी प्रगति, एक अड़तीसवें वर्ष में कोई दिक्कत है, फिर आपकी ज़िंदगी मस्त स्मूथ है। एक नॉर्मल नॉर्मल से राहु लाइन है जिसने आपकी हथेली पर ज़्यादा डैमेज नहीं किया है। ये जो बड़ी बड़ी सी थी ना अड़तीसवें वर्ष के उनचालीसवें वर्ष के राउंड से थी, उसके बाद से माइंड रेखा पर कुछ बड़े बड़े यात्रा के योग हैं, तो यात्राएँ आपकी होंगी पचास वर्षों में और उससे आगे आपकी सत्तर वर्ष के अराउंड। तो ये कुछ बड़ी यात्रा के तरफ परिचय करा रही है, लेकिन ऐसे ज़िंदगी स्मूथ ही रहती है इन लोगों की। ये कुछ बयालीस वर्ष में बड़ी तरक्की है, यहाँ पर एक दिक्कत है अड़तीस वर्ष में, कुछ उपाय मैं दे दूंगा। उसके पहले तो आपकी लाइफ ठीक ठाक सी चल रही है, अच्छी ही चल रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बयालीस वर्ष के बाद भी ये प्रगति के योग से बने हुए हैं। यहाँ पर कुछ नॉमिनल से कट्स हैं, इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं आता। और ये जो एक लाइन है ना, ये वाली जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये एक यहाँ माइंड रहे नहीं नहीं ये लाइन जो है ना, ये आपकी कह लो कि ये आपकी simian लाइन्स के समान है। नहीं simian लाइन्स नहीं, माइंड रेखा का एक ब्रांच सा लग रहा है मुझे, नहीं नहीं ये कुछ कट सा है। हाँ तो अड़तीस उनचालीस में मैं कुछ कट है ये, तो अड़तीस से लेकर चालीस वर्ष के बीच में थोड़ा सा आपको संभलना है, थोड़ा सा कोशिश करना है, चीज़ों को ढंग से करें। और इसके रिगार्डिंग आप एक नॉर्मल सा उपाय कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, क्यों मैं अभी आपको दे देता हूँ इसका उपाय।
इसका एक बहुत ही अच्छा उपाय आप कर सकते हैं कि आप शिवलिंग पर जल दीजिए, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, ओवर बेनिफिशियल रहेगा। तो ये चीज़ आपके लिए करना बहुत ज़रूरी है ताकि इस राहु लाइन के दुष्प्रभाव से बचे। बाकी कुछ और करने की आवश्यकता नहीं है। अभी से आप महादेव को पकड़ लो, ज़िंदगी मस्त खतरनाक स्मूथ रहेगी आपकी और ज़बरदस्त जीवन रेखा, उसके बाद से तो कोई दिक्कत नहीं है। simian लाइंस आपके हथेली पर हैं और बिना किसी दबाव के, तो इमोशनल नेचर है आपका। इमोशनली किसी भी कार्य को आपको नहीं करना है, कोशिश करना है कि मैं चीज़ों को सोच समझ के करूं। बाकी अट्ठाईस से फेट लाइन अच्छी है, ज़िंदगी का लास्ट तक है। सूर्य रेखा पर भी अच्छी कंडीशंस मौजूद है। इस केस में व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने जीवन पर एक तरक्की को ज़रूर से पा पाते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। स्ट्रांग आपकी ट्रायंगल्स नुमा आकृति का फॉर्मेशन है, इस केस में व्यक्ति प्रॉपर्टी बना पाते हैं चालीस वर्ष के बाद, फोर्टी ईयर्स के बाद। और आपकी ज़बरदस्त ये जो लाइन्स है ना, ये माइंड रेखा के कुछ ब्रांचेस तो निकल रहे हैं यहाँ पर से, इमोशनल तो आप हो, ये तो आपको थोड़ा संभलना है फोर्टी ईयर्स के एज तक, फोर्टी ईयर्स तक। बाकी बुद्ध रेखा फिलहाल तो मिसिंग है, तो फिलहाल व्यापार का तो मैं कोई सजेशन आपको नहीं दूंगा। अगर ये बनेगी तो ज़रूर से करिए। धन भंडार बीच में बना हुआ है तो व्यक्ति पैसे जमा करने वाला तो ना कि फालतू के खर्च करने वाले। और कुछ आपके इंडिकेशन ये डिस्टर्ब शुक्र वाले से ही थी, इस केस में ज़्यादा सोचना नहीं है आपको। ये खत्म हो गया कहानी, भूल जाओ, खुश रहो, आगे के लिए प्रयास करो। यहाँ पर से देखो मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग है, तो बहुत अच्छे चांसेस हैं कि आपकी प्रॉपर्टी का योग बने चालीस वर्षों के बाद या फिर छत्तीस वर्षों के बाद। तो ये था इनका का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।